कल जब मैं Samsung का नया smartphone जो कि मिड रेंज में आने वाला उसको देखा तो मुझे यह एहसास हुआ या तो Samsung वाले गरीब हो रहे हैं या पर Samsung वाला को अकल आगी है क्योंकि ऐसा डिजाइन भई आपको पहले 25-30 दागी रेंज में किसी भी smartphone में देखने को नहीं मिला जो कि अब आपको Samsung के smartphone में देखने को मिलने वाला है डिजाइन देखा तो बई मुझे ऐसा लगा कि फ्लैक्शिप लावल का phone मिड रेंज में आने वाला है लेकिन specification देखी तो पता चला लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हुई पूरी specification देखने की तो मैंने सोचा क्यों ना आप सब के साथ इस मुबाल फूं की specification देखते हैं और देखते हैं कि कैसा phone है यह और बाइदवे यह सैमसंग लेक्सी A-series का A20s का बड़ा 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 A21s होगा अगर आप हमारे चैनल पर न्यूँ आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकों को भी प्रेस कर लीजेगा और अगर वीडियो अच्छी लाग रिए तो वीडियो को लाइक लाजमी कीजेगा Samsung Galaxy A20s की कुछ पिक्टर्ज लीक हुई है जिसके मताबिक इसका डिजाइन काफी अच्छा है इसमें आपको एक पंच ओल डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है जो कि 2020 का ट्रेंड भी रहेगा और काफी कूल भी लगता है और अगर बात करें बैक जो डिजाइन है उसकी तो फिंगर्प्रिंट स्कैनर आपको रियर माउंटे देखने को मिल रहे है तो मेरे हिसाब से इसमें एक IPS पैनल होगा और इस पिक्टर के मताबिक हमें राइट से पर पावर ऑन आउप बटन वाल्यूम आप और डाउन के बटन देखने को मिल रहे हैं और बैक डिजाइन पर जो कैमरा प्लेस्मेंट फिंगर्प्रिंट प्लेस्मेंट के जो प्लेस्मेंट काफी हाथ तक सीमिलर रहा है रियल्मी 5K वह इस फून को डिजाइन को देखे मेरे भी कुछ ऐसे रियक्शन थे मैं भी नाच रहा था लेकिन जब स्पैक्सीर देखी तब पता चला कि आखिन और इसके स्पैक्स देखी जाए तो यह एकोलिया आपको हीलियो P35 के परफॉर्मस परवाइट करता है लेकिन जब यह मार्किर में आएगा ताब यह अंदागा लगा पाएंगे इसकी आगर परफॉर्मस कैसी है सैमसुंग की तरफ से यह तो कंफर्म किया गया कि इसमें ए 4 मेड़ाई पिक्सल मेड़ दो मेड़ाई की मैड़ो लेंस सैमसंग डालने वाला और भर मेड़ाई और और एक अंदाजिक मताबिक इसमें अगर प्रिवियस रिकॉर्ड चेकिया जब सैमसंग 820 सीरीज का तो 4000 एमेज की बैटरी के पैसी देखने को मिलने वाली है लेकिन अगर ट्रेंड को देखा जाए तो 5000 एमेज की बैटरी भी स्मार्टफून में हो सकती है और इसके रैम और क्यों वेरियंट्स भी बाहिर आया है कुछ लीक से मताबिक इसमें 3GB और 32GB और 34GB का वेरियंट आपको देखने को मिलने वाला है वह आप क्यों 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 लगता है 3GB 32GB एक्जनोस 850 जो कि मीडिया टेक हिलियो पी 35 के एक और आपको परफॉर्मस देता है इसकी प्राइस पाकिस्तान में क्या होनी चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना और 34GB की प्राइस बता देना क्या हो सकती है पाकिस्तान में और एक्च्वल में इसकी फून की प्राइस क्या होनी चाहिए मेरे अंदाजे के मताबिक इस स्मार्टफॉन की प्राइस पाकिस्तान राउंड होना चाहिए लेकिन प्राइस की बागरत जो कि पाकिस्तान में 3GB 32GB या 3GB 64GB की होने वाली है सैमसुंग ग्लैक्सी A21S की वह वह 32-33,000 पर तो लगता है मुझे कि सैमसुंग के लिए इतना काफी है बागी फिर कभी लेंगे सैमसुंग की लेकिन मैंने एक वाटसेप ग्रूप में अपनी पिक्चर शेयर की थी कुछ दिन पहले और यह बोला था कर कोई बंदा बता दे किस फून से कैप्चर की गी है तो जो भी डियर देगा वो मैं करूंगा और वाटसेप ग्रूप में वैसे इतने सारे लोग एड करना बहुत मुश्किल है इसलिए इंस्टाग्राम पर मुझे फोलो का लिजएगा क्योंकि अब से हम इंस्टाग्राम पर सब चिट्चैट किया करेंगे उस पिचल वाले कॉंपेटिशन का जो विनर था उनके भाई वाले किया इंस्टाग्राम पर चुकिल है इंस्टाग्राम पर मुब स οπο वाम हो नहीं है इंस्टाग्राम